नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C T से संबंधित ज़बरदस्त खबर। अगला सी टी कब होगा, कैसे होगा, कितने गुना बुलाए जाएँगे, कौन सा रूल अपनाया जाएगा और क्लर्क भर्ती है जो कि अभी हुई है उसमें कौन सा रूल अपनाया गया। यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट है। दोस्तों, इससे पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप SSC GD भर्ती परीक्षा 2025 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन आपके लिए लेके आया है मैथ की बुक, जिसके अंदर 750 से ज़्यादा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, जो कि 2019 से 2024 के एग्ज़ाम में पूछे गए थे, वो दिए हुए हैं। और इस बुक के अंदर क्या क्या दिया हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको इंडेक्स दिया हुआ मिलेगा। टोटल इसके अंदर सत्रह चैप्टर होंगे और हर एक चैप्टर की स्टार्टिंग में थ्योरी दी हुई मिलेगी। उसके बाद आपको हर एक चैप्टर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और प्रैक्टिस करने के बाद आपको आंसर की भी दी जाएगी जो कि आप उनको मिलान कर सकते हैं। और जो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आता तो उनकी व्याख्या भी साथ में दी हुई मिलेगी, तो आप उसको समझ भी सकते हैं। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन की रीजनिंग, मैथ, जीके और Hindi की बुक भी मार्केट में अवेलेबल है। आप इसे FLIPKART, AMAZON और स्नैपडील से ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये न्यूज़ दिखा देता हूँ। इसमें बताया गया है कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट और मेरिट के अनुसार बांटे विभाग क्लर्क भर्ती की बात की गई है। इसमें बताया गया है कि कैंडिडेट की जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मेरिट नंबर एक थी और किसी डिपार्टमेंट का अल्फ़ाबेट है वो कैसे शुरू होता है, तो उसको क्या किया गया है, उसको एक मेरिट वाले को ये दे दिया गया है, यानी कि अल्फ़ाबेट ए से शुरू होता है, कैसे नहीं सॉरी ए से है तो उसको ये डिपार्टमेंट दे दिया गया है। यहाँ पे एग्जांपल भी दे रखा है, जैसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है या फिर इस टाइप से ए से शुरू होने वाले डिपार्टमेंट है वो शुरू वाली रैंक में दिए गए हैं। इस टाइप से क्लर्क भर्ती है उसके अंदर डिपार्टमेंट दिए गए हैं। group d पदों पर पहल से पहले से नियुक्त कर्मचारियों को पुलिस और अन्य विभागों में ज्वाइन करने में दिक्कत आ रही है। तो ये आपको पता होगा कि यहाँ पे हर एक डिपार्टमेंट ये बोल रहा है कि पहले वहाँ से रिज़ाइन करके आप रिज़ाइन का लेटर लेके आओ, उसके बाद हम ज्वाइन करवाएंगे। और उनको दिक्कत ये आ रही है कि अगर हम मेडिकल में फेल हो गए तो हमारा क्या होगा। देख लेते हैं अगली क्या अपडेट है। वैसे हरियाणा सरकार सीईटी में करने जा रही है संशोधन। तो नया सीईटी है वो आप सभी को पता होगा दिसंबर तक करवाए जाने की संभावना है, जैसा कि रोज़ न्यूज़ में आ रही, न्यूज़ में बताया जा रहा है, सीएम साहब ने बोला है, चेयरमैन साहब ने बोला है। तो इस सीईटी के अंदर ये बताया जा रहा है कि एक तो आपके जो एक्स्ट्रा पाँच नंबर और ढाई नंबर दिए जाते थे, वो हटाए जाएँगे क्योंकि ये हाई कोर्ट ने हटा दिए। अब कुछ साथी कहेंगे ये तो पहले ही हट चुके थे सीईटी के संशोधन से नहीं हटे थे, ये पिछले सीईटी से हटे थे। अब जो सीईटी का जो अमेंडमेंट तैयार हो रखा है, उसके अंदर अभी भी यह है ये तो एक संशोधन में पहला तो ये पाँच नंबर और ढाई नंबर हटाए जाएँगे। दूसरा संशोधन ये किया जाएगा, जो चार गुना कैंडिडेट को बुलाया जा रहा था, वो अभी सात गुना बुलाए जाने की संभावना है। और जो साथी अब चाहते हैं कि ये दस या पंद्रह गुना या फिर क्वालिफाई हो जाए तो इसके लिए आप पहले ही मांग उठा सकते हैं। यदि आपका नोटिफिकेशन जारी हो गया और आपके फॉर्म भरे गए और फिर प्रोसेस शुरू हो गया, मान लो सीईटी का एग्ज़ाम हो जाता है और फिर आपके नंबर कम आते हैं, फिर आपकी कोई नहीं सुनेगा, जैसे पिछली बार सुना था हुआ था तो सेम ऐसे ही हो सकता है। तो इसके लिए मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि जो साथी इन भर्तियों से संबंधित है और ये चाहता है कि दस गुना, पंद्रह गुना या फिर क्वालिफाई हो जाए तो उसके लिए आप पहले ही सीएम साहब तक अपनी मांग को पहुंचा दीजिए। जिस भी तरीके से, जिस भी माध्यम से आप पहुंचा सकते हैं, अभी आपकी सुनवाई हो सकती है। बाकी कॉमर्स ग्रुप का रिजल्ट है, वो उसके अंदर जो दिक्कत थी वो अभी लगभग सही कर दी गई है, ऐसा बताया जा रहा है। बाकी जो उम्मीदवार है वो ये बोल रहे हैं कि रिजल्ट है वो दोबारा से सही से कॉमर्स ग्रुप का रिजल्ट है वो घोषित किया जाए, ऐसा बताया जा रहा है यहाँ पे। तो एक दो रिजल्ट थे जिनमें दिक्कत थी, उनको सही कर दिया गया है। सीईटी कब तक होगा? आगामी दिसंबर तक आयोजित कराना है, ये यहाँ पे बताया गया है। आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।